मौसम खराब हो तो चाय चाहिए और मौसम अच्छा हो तो भी चाय चाहिए नीन आ रही हो सरदर्द हो या कोई भी रीजन हो हम भारतियों को चाय भीना बहुत पसंद है लेकिन एक अच्छी चाय के लिए एक अच्छा सा चाय मसाला होना चाहिए तो इस चाय मसाले को हम तो चलिए फिर जल्दी से बनाते हैं, यहां पर हमने एक पैन ले लिया है, और पैन में डाल देंगे तीन बड़े चम्मच इलाइची, यह हरी इलाइची ली है मैंने, और इस मसाले में सबसे ज़्यादा हरी इलाइची ही जाएगी, बादवागी के मसाले थोड़े कम ही डले और एक चम्मच यहां पर हम काली मिर्च के दाने ले रहे हैं, और एक चम्मच ही लॉंग के दाने ले रहे हैं, और अब इसमें डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच सौफ, यहां मैंने साबद सौफ ली है, और अब मैंने यहां पर दो से तीन सूखी सौट के टुकडे लिए ह और तीन बड़े बड़े टुकडे मैंने यहां पर दाल चीनी के लिए हैं अगर छोटे टुकडे हैं तो आप इसकी quantity बढ़ा सकते हैं और एक काली इलाइची जिसे हम बड़ी इलाइची भी कहते हैं वो मैंने यहां पर ली है और आदा इसमें जाय फल डाल देंगे तो दोस्तों चाय का गर्मियों का मसाला अलग बनता है और सर्दियों का अलग बनता है तो यहां हम सर्दियों में बनने वाली चाय के लिए यहां पर चाय मसाला बना रहे हैं और सबसे आखे और तुलसी के बीज आप यहां पर तुलसी के पत्तों को भी डाल सकते हैं मैंने यहां पर तुलसी के बीज लेये हैं और यह बहुत ही ज्यादा फाइदा करते हैं Low to Medium medium flame पर हम यहा है इसे जिसे शेक्ट लेंगे एक तो हमारे जो मसाले हैं उनकी सेल्फ लाइब बढ़ जाएगी ये मसाला जल्दी खराब नहीं होगा और 5-6 मैने तक आप इस मसाले को रख सकेंगे दूसरी चीज हमारे जो मसाले हैं उनमें खुश्बू बढ़ जाएगी और वो बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे हमारी चाय को दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे बहुत अच्छे से हमें ड्राय रोस्ट कर लेना है बहुत अच्छे से भून लेना है यह हमारा जाय का मसाला अच्छे से भून गया है तो अब इसकी गैस आफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे इन मसालों को हमें बहुत अच्छे से ठंडा कर लेना है उसके बाद ही ग्राइंड करना है गरम गरम में इसे बिलकुल भी नहीं पीसेंगे यहां हमारा मसाला अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसे मिक्सर जार में ट्रांसपर कर लेते हैं हमें इस मसाले को बिल्कुल भी बारीक नहीं पीसना है बिल्कुल भी फाइन पाउडर नहीं बनाना है इसका एक मोटा मोटा दरदरा सा पाउडर बनाना है और सबसे आकिर में मैस में डाल रहे हूँ आदा चमच मुलेठी जो इन सर्दियों में हमारे गले को बहुत फाइदा पहुंचाती है बिल्कुल भी खराश नहीं होती हमें खांसी से बचाती है अगर आपके पास मुलेठी का पाउडर ना हो तो आप साबत मुलेठी को भूनते समय ही ले लीजे यहां देखिए दोस्तों मैंने इस पाउडर को बना कर तियार कर लिया है बिल्कुल मोटा मोटा इसको मैंने दर दरा पीसा है बिल्कुल भी fine powder नहीं बनाया है दोस्तों हमारे इस चाय के मसाले को आप 2-3 महीने के लिए store करके रख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी खराब होने जैसी कोई भी चीज नहीं है यह बिल्कुल भी खराब नहीं होता है जितने भी हमारे spices होते हैं जो पिसे हुए form में होते हैं या फिर grind form में होते हैं तो उनकी smell जो होती है वो धीमे धीमे कम होती जाती है इसलिए जब भी आप उन्हें grind करके इस्तमाल कर रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा ही बनाएं जिससे की उसमें जो aroma है जो खुश्बू है उनकी वो बनी रहे तो दोस्तों हमारा चाय का मसाला तो बन कर तयार हो गया है तो इस मसाले को अपनी चाय में कैसे इस्तमाल करेंगे वो देख लेते हैं बहुत थोड़ा सा मसाला जाएगा, अगर आप एक कड़ चाई बना रहे हैं तो एक चुटकी जितना इस मसाले को इस्तमाल कीजिए इस थोड़े से मसाले से ही हमारी जो चाय है वो बहुत फ्लेवर्फुल, बहुत ही खुश्पु वाली और बहुत ही टेस्ट वाली बनीगे और अब इसमें चाय पती को डाल देंगे और हम यहाँ पर अब चाय को तीन से चार मिनट तक अच्छे से लोटु मेडियम फ्लेम पर उबाल लेंगे जिसे यह जो फ्लेवर्स है वो और इन्हांस हो जाए और जब हमारी चाय अच्छे से कुख हो जाएगी तीन से चार मिनट अच्छे से पक जाएगी उसके बाद ही आप इसमें दूडुर डालेगे और हम सबसे आखिर में इसमें चीनी डालेंगे। चीनी को स्टार्टिंग में दोस्तों कभी तो ऐसे में आप इस मसाले को बना कर रखें और अपनी चाय में इस्तमाल करें तो इस मसाले को आप हमेशा तयार रखें और अपनी चाय में इस्तमाल करें तो यह चाय के मसाले का वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों मुझे कमेंट शेक्शन में जरूर बताईएगा और न झाल झाल